नमस्कार दोस्तों, good morning. Get success 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी के लिए फिर से लेके आ चुका हूँ Rajasthan करंट अफेयर्स का एक और वीडियो। आज आपके 8 जुलाई और 7 और 8 जुलाई की आपको करंट अफेयर्स यहाँ पे साथ में कमेंट दे रहा हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना। उससे पहले लास्ट वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसका जवाब आपको यहाँ पे दे देता हूँ कि राजस्थान में किस वर्ष के बाद के ओलंपिक से नेशनल मेडलिस्ट तक के खिलाड़ियों को सीधी नौकरी दी जाएगी। आप सभी ने सही जवाब दिया था 2016 के बाद से। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। अब आज के लिए आपका क्वेश्चन जिसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि किन्हें काला और बाला देवता भी कहा जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तेजा जी, रामदेव जी, गोगा जी या फिर पाबू जी। तो फटाफट से इसका जवाब आप दे दीजिए कमेंट बॉक्स में। अब आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन के साथ यहाँ पे स्टार्ट करते हैं कि राजस्थान में चित्रकारों के पहल पर हर साल आयोजित होने वाला रंग मल्हार कार्यक्रम का आयोजन कब किया गया? यह भी हाल ही में किया गया है 5 जुलाई 2020 को। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नाम याद रखना, रंग मल्हार कार्यक्रम चित्रकारों का ये बेसिकली आयोजित किया जाने वाले कार्यक्रम है और इसकी जो शुरुआत है वो साल 2010 में की गई थी। ये भी आपको याद रखना है, शुरुआत कब हुई थी? 2010 के अंदर। और कोरोना की वजह से इस बार इसे ऑनलाइन सेलिब्रेट किया गया है। तो जितने भी इस बार आपको पता है कि कोई भी कार्यक्रम हुआ है, प्रतियोगिता हुई है, वो सभी आपकी ऑनलाइन हुई है कोरोना की वजह से। और इस साल ऑब्जेक्ट के रूप में प्रकृति को मैसेज देने के लिए चित्रकारों के लिए हैंडबैग को चुना गया है। तो ज़्यादा इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन नहीं है और आपको ज़्यादा याद भी नहीं रखना है, इधर डिटेल में एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते भी नहीं है। सिर्फ आपको रंग मल्हार कार्यक्रम किससे संबंधित है, चित्रकारों से संबंधित है और 5 जुलाई 2020 को ये ऑनलाइन मनाया गया। बस इतना सा आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि राजस्थान में महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष के कार्यक्रम को बढ़ाकर कहाँ तक जारी रखने का निर्णय लिया है? तो इसे 2021 तक बढ़ा दिया गया है। तो 2 अक्टूबर 2021 ये ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। पहले इसकी डेट क्या थी? पहले ये 2020 तक ही था, 2 अक्टूबर 2020 तक था ये पहले। अब इसे एक साल आगे बढ़ा दिया है। तो थोड़ी सी इसकी डिटेल बात कर लेते हैं कि सीएम अशोक गहलोत ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचारों को जन जन तक पहुंचाने के लिए उनकी 150वीं जयंती वर्ष के कार्यक्रम को एक वर्ष और बढ़ाकर 2 अक्टूबर 2021 तक जारी रखने का निर्णय लिया है। और ग्राम स्तर पर साक्षरता मिशन के तहत शुरू किए गए महात्मा गांधी वाचनालय और पुस्तकालयों को फिर से खोलने का और उनमें गांधी जी को गांधी से जुड़ा साहित्य उपलब्ध कराने का भी निर्णय लिया है। तो ये सभी बात हो गई इस क्वेश्चन की। ज़्यादा डिटेल में नहीं पूछेंगे आपसे ऐसा क्वेश्चन, बस ऐसा कुछ पूछ सकते हैं कि इसे कितना वर्ष बढ़ा दिया है। तो याद रखना एक वर्ष बढ़ा दिया है, पहले था 2 अक्टूबर 2020 तक, अब हो जाएगा 2 अक्टूबर 2021 तक। बस इतना सा याद रखना है।
अगला क्वेश्चन कि राजस्थान के किस जिले में सभी ग्राम पंचायतों के ग्रामीण इलाकों में लोगों को घर बैठे पेंशन मनरेगा भुगतान हेतु डीजी पे सखी की नियुक्ति की गई है? तो दोस्तों ये कहाँ पे की गई है? धौलपुर में। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे एक हो जाएगा। नाम याद रखना है डीजी पे सखी, बस ये इंपॉर्टेंट है इसके क्वेश्चन के अंदर। और किस के लिए है इंपॉर्टेंट, मतलब किस, इसका बेसिकली मोटो क्या है कि लोगों को घर बैठे पेंशन मनरेगा भुगतान हेतु ये डीजी पे सखी की नियुक्ति की गई कहाँ पे? धौलपुर में। तो धौलपुर जिले में अब ग्रामीण क्षेत्रों में डिजिटल पेमेंट जिले की सभी ग्राम पंचायतों में पंचायतों के सुदूर ग्रामीण इलाकों में लोगों को पेंशन मनरेगा भुगतान सुविधाएं भी मिल सकेगी। आजीविका विकास परिषद एवं कॉमन सर्विस सेंटर के संयुक्त तत्वावधान में डीजी के डीजी पे सखी का प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया और जिले की सभी 180 ग्राम पंचायतों में ग्रामीण महिलाओं की डीजी पे सखी के रूप में नियुक्ति की गई है। तो देखिए जो भी क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ या जो भी क्वेश्चन हम यहाँ पे पढ़ते हैं उनमें से मैं आपको बता देता हूँ कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है। देखिए एक्स्ट्रा नॉलेज तो एक्स्ट्रा जो मैं चीज़ें आपको बताता हूँ वो आपके नॉलेज के लिए होती है। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्या है आपको याद रखना है डीजी पे सखी और धौलपुर, इतना सा आपको याद रखना है। किसके लिए है? तो घर बैठे जो पेंशन है मनरेगा भुगतान है, तो बस इतना सा आपको यहाँ पे याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। गुरु पूर्णिमा का पर्व कब मनाया जाता है? तो सिंपल सा है, अभी हाल ही में गया है, आपको पता होगा, आषाढ़ पूर्णिमा को। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए ये current affairs point of view से इंपॉर्टेंट नहीं है क्वेश्चन, पहले ही बता दूं, current affairs point of view से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपके Rajasthan GK point of view से इंपॉर्टेंट है। आपको पता है Rajasthan GK में आपसे त्योहारों से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है और सीधा क्वेश्चन पूछते हैं कि ये त्यौहार किस तिथि को मनाया जाता है, तो तिथि में यही सब आता है, पूर्णिमा, अमावस्या, चतुर्थी, तृतीया, आपको पता है ना, तो उस हिसाब से ये इंपॉर्टेंट है और हाल ही में ये मनाया गया है, तो एग्जाम में आने के इसके चांसेस इस बार है, ठीक है। और दोस्तों लास्ट छः महीने की मैंने आपको राजस्थान की करंट अफेयर्स प्रोवाइड करवा दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो फटाफट से जाओ चैनल पे, वो वीडियो देखो, पूरे छः महीने की, यानी कि जनवरी 2020 से लेकर जून 2020 तक की Rajasthan करंट अफेयर्स का वीडियो मैंने बना दिया है। वो लगभग एक घंटे का वीडियो है, मैराथन वीडियो है पूरा, उसमें 260 क्वेश्चन है, 260 क्वेश्चन है, तो वो वीडियो जाके जरूर देखना। उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, साथ साथ मेरे चैनल पे जाओगे तो लास्ट वीडियो आपको वही मिलेगा, तो फटाफट से जाओ और वो वीडियो भी देख लो। अगला क्वेश्चन, कि राजस्थान में किस विद्यार्थी को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम 2020 में प्लास्टिक चैंपियन का पुरस्कार मिला? ये एक अलग टाइप का क्वेश्चन है, प्लास्टिक चैंपियन, ऐसा नाम आपने सुना नहीं होगा। कर्मण रस्तोगी, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे एक हो जाएगा। बेसिकली जयपुर के रहने वाले हैं कर्मण रस्तोगी, और इन्हें ये जो यही विद्यार्थी है जिन्हें संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम 2020 में टाइट टर्नर प्लास्टिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और क्यों किया गया है आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा कि प्लास्टिक चैंपियन मतलब प्लास्टिक से संबंधित कुछ चीज़ें होगी, जैसे कि प्लास्टिक का जो दुष्प्रभाव होता है हमारे पर्यावरण पर, उसके बारे में लोगों को जागरूक करना, घूम घूम के इनके बारे में बताना। तो ऐसे काम इन्होंने किए हैं, उन्हीं की वजह से ये पुरस्कार इन्हें दिया गया है कर्मण रस्तोगी को, जो कि बेसिकली जयपुर से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि हाल ही में किसे राजस्थान के मुख्यमंत्री के सलाहकार में सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों डीबी गुप्ता को। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो बेसिकली अभी आपको बताया कि डीबी गुप्ता को इनके मुख्य सचिव के पद से हटाया गया है। अपने मैंने आपको कल लास्ट वाले वीडियो में नियुक्तियों के क्वेश्चंस बताए थे काफ़ी सारे अलग अलग, है ना, जिनमें मुख्य सचिव थे, मुख्य निर्वाचन अधिकारी, इन सभी की जो नई नियुक्तियां हुई थी उनके बारे में बताया था। उसमें मैंने आपको बताया था कि डीबी गुप्ता को मुख्य सचिव के पद से हटा दिया है। तो अब मुख्य सचिव कौन बन गए, ये भी एक पॉइंट है यहाँ पे कि मुख्य सचिव अब यहाँ पे बन गए हैं राजीव स्वरूप, जो कि पहले डीबी गुप्ता थे। और प्रवीण गुप्ता जो यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है ये भी इंपॉर्टेंट है, ये राजस्थान के अभी मुख्य निर्वाचन अधिकारी बन गए हैं हाल ही में। तो यहाँ से आपको याद रखना है डीबी गुप्ता अब इन्हें मुख्यमंत्री के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है और मुख्य सचिव के पद से हटाया गया है। तो कार्मिक विभाग ने 5 जुलाई 2020 को इसके आदेश जारी किया और इसकी नियुक्ति के आदेश जारी कर दिए और इन्हें सलाहकार नियुक्त किया है। तो बस यही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ज़्यादा कुछ है नहीं, नियुक्तियों से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में शांति एवं अहिंसा विभाग का गठन किया जाएगा? तो दोस्तों ये किया जाएगा राजस्थान के अंदर। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि राजस्थान का देश, राजस्थान देश का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसमें इस तरह का विभाग बनाया गया है। अभी तक किसी भी राज्य में इस तरह का विभाग नहीं बनाया गया है। कौन सा? शांति एवं अहिंसा विभाग। तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के सत्य, अहिंसा व शांति के सिद्धांतों को सरकारी कार्य प्रणाली में समाहित करने के लिए शांति एवं अहिंसा विभाग का गठन किया गया है। और शांति एवं अहिंसा विभाग का काम प्रदेश में महात्मा गांधी के सिद्धांतों पर, सिद्धांतों का जो है उनका प्रचार प्रसार और नई पीढ़ी को उनके बारे में जानकारी देना होगा। सीएम अशोक गहलोत द्वारा इसकी घोषणा की गई है। तो बेसिकली देखिए, जहाँ पे भी नाम आपका शांति अहिंसा का आता है वहाँ में ऑटोमेटिक नाम किसका याद आता है? महात्मा गांधी जी का। तो उन्हीं के जो विचार है शांति अहिंसा के, जो भी उनके विचार थे उनका प्रसार प्रसार करना नई पीढ़ी में, और उसके बारे में ये विभाग होगा पूरा। और राजस्थान देश का एकमात्र ऐसा राज्य बन गया है जिसमें इस तरह का विभाग बनाया गया है। ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लास्ट दो तीन वीडियो की मैं पीडीएफ अभी अपलोड नहीं कर पाया हूँ, वो सभी पीडीएफ आपको आज मिल जाएगी, ठीक है, वो भी आपको आज मिल जाएगी, इस वीडियो के साथ साथ पीडीएफ सभी मिलेगी।
कुछ काम की वजह से आपको पीडीएफ नहीं दे पाया था तो उसके लिए सॉरी, लेकिन आपको सारी पीडीएफ आज साथ में मिल जाएगी। साथ साथ इंस्टाग्राम, फेसबुक और हमारे जो व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट डिटेल है वो भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उन्हें भी जाके वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। अगला क्वेश्चन के हाल ही में राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी ईश्वर सिंह बेदी का निधन हो गया है, तो उनका संबंध किस जिले से है ये आपको बताना है। तो दोस्तों उनका संबंध है अजमेर से। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे एक करेक्ट हो जाएगा। कब हुआ इनका निधन? पाँच जुलाई को। पाँच जुलाई को ये तिरानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। तो स्वतंत्रता संग्राम में स्वर्गीय ईश्वर सिंह बेदी का योगदान बहुत अच्छा रहा था, अविस्मरणीय रहा था। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अंग्रेजों से लोहा लिया एवं आज़ादी के आंदोलन के दौरान कई बार जेल भी गए थे, तो बहुत सारा इनका योगदान रहा है। आज़ादी के लिए विभिन्न आंदोलनों में आंदोलन हुए थे, उनमें भी ये शामिल हुए थे। और उनका जन्म कब हुआ था? तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्ताईस को। ठीक है, तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्ताईस को इनका जन्म हुआ था सिंध में। और भारत पाक भारत पाकिस्तान का जो बंटवारा हुआ था उसके दौरान ये अजमेर आकर बस गए थे। पहले ये सिंध प्रांत में रहते थे और जब बंटवारा हुआ तो ये अजमेर आकर रहने लगे। बस इतना ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करते हैं कि हाल ही में हिंदुस्तान जिंक की पांच इकाइयों को किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए राजस्थान सरकार द्वारा सम्मानित किया गया है? तो किस क्षेत्र के लिए सम्मानित किया गया? शिक्षा के क्षेत्र के लिए। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे एक रेट हो जाएगा। छब्बीसवें राज्य स्तरीय भामाशाह सम्मान समारोह में ये पुरस्कृत इनको किया गया है, ये पुरस्कार इनको दिया गया है। गोविंद सिंह डोटासरा ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भामाशाह सम्मान समारोह का उद्घाटन किया। तो गोविंद सिंह डोटासरा जो हमारे शिक्षा मंत्री है, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भामाशाह सम्मान समारोह का उद्घाटन किया। अब यहाँ पे बात किसकी है? पांच इकाइयों की। हिंदुस्तान जिंक की जो पांच इकाई हैं उनको ये सम्मानित किया गया। पांच इकाइयाँ कौन कौन सी है मैं आपको बता देता हूँ, सुन लेना। कायड़ माइंस जो कि अजमेर में है, रामपुरा गुज्जा खान जो कि भीलवाड़ा में है, राम रा, राजपुरा दरीबा जो कि है राजसमंद में, चंदेलिया लैंड जिंक स्मेल्टर जो कि है चित्तौड़गढ़ में, और जावर माइंस जो कि है उदयपुर में। इन पांच इकाइयों को यहाँ पे सम्मानित किया गया है शिक्षा के क्षेत्र में। ऐसा नहीं है कि ये आपके काम के है तो उद्योग हो जाएगा या कुछ और हो जाएगा, थोड़ा सा ध्यान से ये चीज़ को पढ़ना। शिक्षा के क्षेत्र में इसको यहाँ पे सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फ्रांस के नए प्रधानमंत्री हाल ही में कौन बने हैं? तो कौन बने हैं दोस्तों? जीन कैस्टेक्स। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे एक हो जाएगा। ये फ्रांस के हाल ही में नए प्रधानमंत्री बने हैं। इनके अलावा जो तीन ऑप्शन और है वो भी अभी किसी ना किसी देश के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति बने हैं, तो वो भी आप देख लीजिए। गुडनी जोहानसन की यहाँ पे बात करें, जो बी ऑप्शन आपको दे रखा है, ये आइसलैंड के दोबारा से प्रेसिडेंट बन गए हैं। इसके आइलैंड के। उसके अलावा माइकल मार्टिन की यहाँ पे बात करें तो आयरलैंड के नए पीएम बने हैं, प्रधानमंत्री आयरलैंड के।
नए प्रधानमंत्री बने हैं पीएम। डी ऑप्शन की बात करें लाजरस चकरेबा, तो ये मालावी के नए प्रेसिडेंट बने हैं, मालावी के नए प्रेसिडेंट। ठीक है, तो ये सारी नई नियुक्तियां हैं, इनको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के हाल ही में किसने overdraft saving the Indian saver नाम से किताब लिखी है? तो किसने लिखी है दोस्तों? उर्जित पटेल ने। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उर्जित पटेल जो बेसिकली आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, उन्होंने ये किताब लिखी है और इसका जो इनाग्रेशन है वो भी इसी मंथ हो जाएगा। रघुराम राजन की यहाँ पे बात करें, बी ऑप्शन जो आपको दे रखा है, ये भी आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं और इन्होंने भी एक बुक लिखी थी पिछले साल, the third pillar, the third pillar नाम से एक बुक लिखी थी। सी ए वी पट्टाभिराम की अगर बात करें सी ऑप्शन की, तो इन्होंने भी हाल ही में एक बुक लिखी थी फ्यूचर ऑफ हायर एजुकेशन, और जिसका जिसको रिलीज़ किसने किया था? हमारे उपराष्ट्रपति ने, एम वेंकैया नायडू ने इनको रिलीज़ किया था इस बुक को। और डॉक्टर अदिशा दास की अगर बात करें डी ऑप्शन की, तो the Yogini poems love and life ये बुक इन्होंने लिखी थी। तो देखिए बुक से संबंधित मैं क्यों आपको सारे ऑप्शन बताता हूँ, क्योंकि बुक से संबंधित, किताब से संबंधित एक क्वेश्चन 101% आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसलिए जितने भी बुक्स मैं आपको बता रहा हूँ उन्हें लिख लिया करो और एक जगह बना लो, है ना। क्योंकि बुक्स क्या है कि साल भर में कम से कम आप मान के चलो कि 50 से 100 बुक्स रिलीज़ होती है। तो अगर ऐसे पढ़ के अगर छोड़ दोगे इन बुक्स को कि एक दिन पढ़ा बाकी, तो वो याद नहीं रहेगी। इनको लिख लो क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। और जो फेमस पर्सन होते हैं उनके द्वारा अगर कोई बुक रिलीज़ की जाती है तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, एग्जाम में ज़रूर आएगी। बस आपको आइडिया होना चाहिए कि किसने कौन सी बुक लिखी है, पूरा आपको नाम रटने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको एग्जाम में वैसे भी ऑप्शन मिलते हैं। तो बस आप थोड़ा सा इनको लिख के रख लो ताकि आपको थोड़ा नॉलेज में रहे ये चीज़ें। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और पीडीएफ आप Telegram Channel पे ले लो, वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। और ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा और फटाफट से लाइक, कमेंट, शेयर करके बता दीजिए। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।